बेनी पट्टी अंचल के सोहरवल में डूबे दोनों वच्चों का सब काफी जदो जहद के बाद मिल गया है। डूबेने के करीब 4-5 घंटों के बाद सब को ग्रामिनों ने पानी से निकाल लिया। हैरत है कि अनुमंडल मुख्याले और ब्लोक मुख्याले से महज 10 किलो मीटर पर हुई घटना स्थल पर जाने में प्रसासन को घंटों लग गये। प्रसासन के नाम पर महज अंचल के सी आई और राजसु करमचारी ही पहुँच पाए। जबकि ग्रामिनों का कहना था कि पानी में डूबने की सुचना सभी पताधिकारियों को दी गई। बावजूद कोई देखने तक नहीं आया। आपको बता दे कि आज सुबह बाध में भैंस चराने गए दस बर्षी एक बच्चा और एक बच्ची बाध में बने गड़े में डूब गए। संभावना जताई जा रही है कि उक्त गड़ा किसी जेसीवी से कराई गई होगी। जहां दोस नदी का पानी उच्चाल मार कर पूरे बाध को आगोस में ले लिया। उसी पानी में डूबने से सहरोल के हरी चंद्र यादव का पुत्र श्याम सुंदर यादव और सुरतलाल यादव की दसवर्षीय पुत्री दीपिका कुमारी की मौत भैंस के नहाने के क्रम में हो गई। डूबने की घतना की जानकारी पदाजिकारियों को दिये जाने के बाद भी मौके पर किसी भी पदाजिकारी और कर्मी को नहीं देख ग्रामीन भरक उठे थे। काफी देर बाद अंचल के कर्मी मौके पर पहुंचे। फिलहाल सब को पोस्ट मातम के लिए मधवनी भेज दिया गया है। उधर मृतक के परिजानों के चितकार से पूरे सहरोल गाउं में मातमी सरनाटा पसरा हुआ है। गड़े चली नहीं ता पता चलाला कि दू घंटा पहले कि एगो बच्चा के लिए गड़े बात आवे सबके कि दू बच्चा अमर गेले आने अभी तक लवट के नहीं आले। वहां एगो खधाय बहुत तीन मरद गढ़ा होते। पता पता अभी ता कवच्चा की नाम गद बच्चा की पिता की नाम पहले। टाडि चंदर कल्ग दा दोसर क्ये संसंदर के पिता के नाम नहीं पता क्या नमर वाडगे नमर 5 के गतना चहें जब चोड के नाम छी नाम छिंद। कर नो कि अर्म जब घट नाव में पजल सिसंगु जए को सुगना है कि अभी अगनाल आप शुपर क्यों अभी अभोर्श कि ने घुखर उक्षित मौस्ट आपने चटले इंग अधिया करी अभी अचिक पटा जोरे संगति ने चले अचिल पता किन अचिले का मुछ मुछ ने वह की नाम चाले भचाए के लड़की के लिपीका कुमार । iba उमर को पिता के लुगार ईकर पिता के की नाम चे बचा अधना नहां टेशर के पार आप पापा के पांपा इवर्टता अधे का लुगार अधे प्रिंटिंग की फैक्टरी जहां कम खर्ज में क्वालिटी वाले जोले बनाय जाते हैं साथी लड़की की शादी में यहां मिलता है मुफ्त में जोला